चलब सिधाब को वारानसी लिए चलते हैं जहाँ पर पीम नरेंद्र मोदी ने अपना नमांकन पत्र दाखिल कर दिया है और ये कारले से बाहर निकलते हुए तस्वीरे आप देख रहे हैं आपकी टीवी स्क्रीन पर ये सीधी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं जनता का भ पत्र दाखिल कर दिया है और अब यहां से गुजर रहे हैं निकल रहे हैं कारले से बाहर ने ये रोडशो किया था और उस रोडशो का रितेहाँ सिधी बनाने के लिए बीजो की ने एडी चोटी का जोर लगा दिया और ये सीधी तस्मीरे हम आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर आप देख सकते हैं पीम नरेंद्र मोदी ने अपना नमाकन पत्र दाखल कर दिया है और दाखल करने के बाद वो कारले से बाहर किया निकलते हुए हाथ तुठा कर जनता का अभिवादन उन्होंने किया NDA के नेताओं के साथ भी ये तसवीर आप देख सकते हैं तमाम बड़े नेता यहाँ पर मौझूद है NDA के नेता यहां मौजूद है, BJP के नेता यहां पर मौजूद है सीधी तस्वीर आपके सामने अभी है फोलों से अभिवादन उनका किया जा रहा है कारकरताओं के द्वारा, नेताओं के द्वारा जनता ने भी अभिवादन किया वारा नसी लोकसभा सीट, BJP का गड़ रही है 1991 के अगर बात की जाए तो 1991 को छोड़ कर अमूमन BJP यहां से जीतती आई है और PM नरेंद्र मोदी लोकसभा सीट से यहां पर चुनावी मैदान में है 2014 की बात की जाए तो 3-4 लाके मार्जिन के साथ PM नरेंद्र मोदी ने वारा नसी लोकसभा सीट से जीत हासल की थी और अपने आपको गंगा पुत्र कहा था 2014 में जब उन्होंने वारा नसी पर नामांकन भरा था तो एक चीज उन्होंने कही थी जो चीज बात में काफी ट्रेंड भी हुई थी कि मुझे मां गंगा ने बुलाया है मैं मां गंगा का पुत्र हूँ और ये तस्वीरे आप देख सकते हैं सीधी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं वारा नसी से इस वक्त की सीधी तस्वीरे जहाँ पर PM नरेंद्र मोदी ने अपना नमांकन पत्र दाखिल कर दिया है और उसके बाद नमांकन पत्र दाखिल करने के बाद दो तस्वीरे आपके सामने हैं जहाँ पर एक तस्वीर में वो आपको पल दिखाई देंगे जहाँ पर पीएम नरेंद्र मूदी अपना नमांकन पत्र दाखिल कर रहे थे वहीं दूसरी तस्वीर अपकी तस्वीर है जहाँ पर पीएम नरेंद्र मूदी निताओं के साथे हाल ही कि ये तस्वीरें है दो तस्वीरें आपकी टीवी स्कृन पर वारा नसी से पीएम नरें प्रासिक बनाने के लिए बिजोपी काफी समय से तैयारी कर रही थी कर रोड़ शो के बाद आज नमाकन पत्र धाखिल किया गया है हुआ है